Hi guys, welcome to Madrid Pundits, a channel for the Madridistas, by the Madridistas and of the Madridistas. A big game today. Braga के अगेंस्ट अपना मैच है और ऑफ कोर्स सिविया के अगेंस्ट वो जो ड्रॉ है वो बहुत मैड्रिड फैंस को नहीं पाया है। देखो, अगर मैं उसी के बारे में थोड़ी बात करूं तो मैं यही कहना चाहूंगा, it was not a bad game. तो कंसिडरिंग that आज का हमारा मोटो क्या होना चाहिए? देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बहुत सिंपली अगर वर्ड्स में पुट करूं, आज का only target should be getting a win. और अगर हम यहाँ पे विन निकाल लेते हैं, हम अपने आप को एक सॉलिडिफाई पोजीशन पे डाल देंगे ग्रुप में। ये देखिए, आप सिचुएशन देखिए, हमने अपने तीनों ओपोनेंट्स को हरा चुके हैं, जिसके कारण हमारे नौ पॉइंट्स हो जाते हैं अगर आज हम ब्रागा को हरा देते हैं। प्लस उनके पास उनका होम ग्राउंड होगा और अगर वहीं पे हम हरा दें तो सेंटियागो बर्नाबाउ पे वो जो टीम आएगी वो मेंटली थोड़ी चैलेंज होगी। यहाँ पे बहुत सारे टॉकिंग पॉइंट ज़रूर हैं उस सेविया वाले गेम्स। अगर मैं उन्हीं पे थोड़ा फोकस करूँ तो सबसे पहला पॉइंट यही रहेगा कि आपको गोल स्कोर करना है। आप कंसीड चलो कर भी लोगे तो भी बड़ी बात नहीं है, बट स्कोर करना इज ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अगर हम बात करें उस गेम के बारे में तो वहां पे कई सारे चांसेस थे Rodrygo और विनीशियस पे जहां पे उनको गोल मारना चाहिए था और इम्पल्सिव डिसीजंस लेने के कारण वो गोल नहीं कन्वर्ट हुआ और जिसके कारण टीम को वो कॉस्ट कर गया। अब मैं कोई बहुत ज़्यादा वो नहीं होऊंगा पेसिमिस्टिक अबाउट the fact कि नहीं हमने गोल नहीं मारा, बट जो चांसेस थे यार they should have been converted. आप ये नहीं कह सकते कि जो इनिशियल चांस मिला था वो गोल स्कोरिंग नहीं था, या फिर जो सेकंड चांस मिला था वो गोल स्कोरिंग नहीं था, जो विनीशियस का वन we one था वो गोल स्कोरिंग नहीं था। ये सारी चीजें आपको आज नहीं करनी है। चांस मिले स्कोर, आपको वो वन we one situation जब भी मिल रही है ट्राई टू स्कोर यार, ब्लडी हेल, आपके लिए सात सौ आठ सौ चांसेस नहीं बनाएगी टीम। अगर आपने ओनस लिया है कि भैया I will do it, या फिर Rodrygo कहता है I will do it, then give me the result. Considering all the situation, मैं एक जेन्युइन क्वेश्चन पूछना चाहूंगा ऑडियंस से और मैं भी उसको आंसर अभी करूंगा, that is कि आप क्या Rodrygo को स्टार्ट करोगे या फिर आज भी Joselu? देखो जेन्युइनली अगर आप मेरे से पूछोगे, मेरा first choice will be Rodrygo, but considering all the situations अभी करंटली it should be Joselu. अगर मैं Joselu को नहीं स्टार्ट देता हूं, that means I am being unfair as a manager, as a bloody fan कि क्या मेरा परफॉर्मेंस मैट्रिक इसी में चल रहा है कि नहीं। नहीं भैया सब बढ़िया सी, सब चंगा सी, ये बढ़िया वो बढ़िया, no, it should be based on the simple fact कि the player who is performing should be starting for the team and Joselu is the one who is currently performing. अब साला वो Joselu को हमने डाले ही इतनी लेट गेम में कि वहां से कुछ आउटकम आया ही नहीं।
यहाँ पे आपके पास पूरी गेम है। ब्रागा के अगेंस्ट आप ट्राई कर सकते हो ब्राहिम को भी टाइम देने का, क्योंकि अगला गेम आपके बाद उसके बाद एल क्लासिको है। उससे पहले अगर आप थोड़ी अपनी टीम वीक भी कर दोगे आप तब भी रिजल्ट निकाल सकते हो। ऑफ कोर्स कंप्लेसेंट नहीं होना, बट थोड़ी अगर आप दूसरे प्लेयर्स को भी चांस दोगे तो आप रिजल्ट जरूर निकाल सकते हो। कंप्लेसेंट होने के लिए नहीं कह रहा मैं, मैं डेफिनेटली ये नहीं कह रहा कि हम लोग कंप्लेसेंट हो जाते हैं, नहीं नहीं चल सब ठीक है कि कंप्लेसेंट हो गए तो आ, कुछ चेंज हो जाएगा, नहीं। मैं यही कह रहा हूं कि आप जो भी प्लेयर्स हो उनको खिलाओ। ये नहीं है पॉइंट ऑफ कंटेंशन कि आप कंप्लेसेंट हो जाओ। और अगर आपको ये लगता है, किसी भी बंदे को ये लग रहा है कि सुरेंद्र भाई आप ये बोल रहे हो कंप्लेसेंट हो जाओ, कंप्लेसेंट होने का मतलब ये है कि आप ये गेम लाइटली लो। मैं प्लेयर्स की इसलिए बात कर रहा हूं कि उनको गेम टाइम मिले। आपके पास जितने प्लेयर्स होंगे जिनको adequate amount of game time मिलेगा वो उतना ज्यादा अच्छा परफॉर्म करेंगे इन द लॉन्ग रन। अगर आपने टाइम ही एक प्लेयर को दिया, दो प्लेयर को दिया, तीन प्लेयर को दिया, चार प्लेयर को दिया, तो बाकी के जो पांच छह प्लेयर्स हैं वो क्या करेंगे? वो तो हाथों में मूंगफलियां तोड़ना तोड़ेंगे। वो भी तो इस टीम में इसलिए हैं क्योंकि उनको भी वो एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम चाहिए। यहाँ पे क्रूशल ये हो जाता है कि आप आर्दा गुलर को भी ट्राई कर सकते हो, बट आप अपने आर्दा गुलर को स्क्वाड में नहीं लेके गए। अब जितना स्क्वाड गया है उसके हिसाब से तो वही टीम होगी जो खेलेगी। मैं चाहूंगा इसमें ब्राहिम को स्टार्ट मिले कि आप ब्राहिम को टाइम दो, आप ऐसा कुछ करो मतलब कि जहां पे आपके बाकी प्लेयर्स को टाइम मिले and they are able to perform. Performance matrix एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसा मैंने पहले भी बोला कि Joselu और Rodrygo के केस में, बट आप जब सिचुएशन देख रहे हो आपको एक बहुत क्लियर चीज दिख रही है कि आपकी टीम गोल मारने में वो नहीं कर पा रही। They are not able to make those decisions where it's required. अब यही एक चीज आ जाती है कि क्या valverde का फिर से एक बेकार गेम। देखो सेविया के अगेंस्ट क्या हो रहा था, valverde ट्राई कर रहा था, बट वो सिंस आप जब ओवर द टॉप जाते हो तो आप एट टाइम्स बहुत बेकार डिसीजन मेकिंग करते हो, और वही की थी valverde ने उस गेम में। और ये ही जो चीजें हैं ये लॉन्ग रन में आपको इफेक्ट करेंगी। I don't think so कि valverde वैसा गेम फिर से देगा आपको। I think valverde में बहुत इंप्रूवमेंट होगी। यहाँ पे क्रूज, मॉड्रिच को आप स्टार्ट दे सकते हो कि भैया मॉड्रिच भैया आप खेल लो, आपका खेलना इंपॉर्टेंट है। आप नाचो को खिलाओ ये गेम, नाचो को भी गेम टाइम मिलेगा, बाकी प्लेयर्स भी अच्छे रहेंगे। देखो Vazquez is the only option I am saying कि अभी उसको गेम टाइम मत दो, क्योंकि कार्वाहाल जैसे रन ऑफ फॉर्म में उसको हम जितना अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं कर लेते हैं। आप देखो ना, वो बोलता है ना गाड़ी के फाइनल जो रिजर्व में पेट्रोल बचा है उसको यूज कर लो। अभी कार्वाहाल इस सीजन रिजर्व में खेल रहा है, बट वो फिर वो ग्लूटेन फ्री डाइट पे चला गया और उसके बाद उसकी परफॉर्मेंसेज नेक्स्ट लेवल रही हैं, बट वो चल अपने रिजर्व पे ही रहा है।
तो उसका जब तक रिजर्व खत्म नहीं हो रहा आप घिस लो कारवाहाल को। अगर आप वो नहीं करोगे तो एंड में आपके पास यही क्वेश्चन आएगा, यार काश हम ये कर देते, काश हम वो कर देते, काश हम ये कर देते, and it's a never ending वो साइकिल। हम वहीं आ जाएंगे हर बारी उस स्टेप के बाद कि भैया ये सही था, वो सही था, ये सही था, वो सही था, and at the end of the day we will just be criticising ourselves. We'll be like कि हाँ it could have been better, ये वो। चलो अगर मैं बात करूं यहाँ पे कि क्या इंपॉर्टेंट है इस गेम में, तो मैं बोलूंगा रोटेशंस। सेकेंडली एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो आज देखनी है हमें वो है कि वो गोल स्कोरिंग। जैसा मैंने पूरे वीडियो में एम्फेसाइज किया, वो goal scoring is the issue. हम लोग विंग से गोल खा रहे हैं, ठीक है, हमने साढ़े, I guess if I am correct we had 20 crosses against us and that too goal came out of a own goal. I will not say Rudiger और अलाबा वाज बैड, बट हमें वो भी थोड़ा अवॉइड करना है। बट फिर वो कार्लो एंचेलोटी पे भी ब्लेम आता है कि भैया आप कैसे करोगे वो हैंडल, यहाँ पे आपको सॉलिडारिटी डिफेंस में कैसे मिलेगी, अटैकिंग क्योंकि आपके पास ऑप्शंस कम, वो भी तो आपको उनको देखना पड़ेगा। अगर अटैकिंग ऑप्शंस आप कम दोगे एक प्लेयर मैनेजर को तो वो कहीं और से तो अटैक जनरेट करवाएगा, और जब वो करवाएगा तो आप डिफेंसिवली वीक हो जाओगे। ये एक बहुत सिंपल गिव और टेक है, इट्स अ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वाला रेशियो कि अगर अटैकिंग ऑप्शंस कम है तो वो अटैकिंग इंक्रीज करने के लिए डिफेंसिव ऑप्शंस में हिंडर होंगे। चलो ये भी हम मान लेते हैं, बट मेरा एक फाइनल से ये रहेगा, give Lunin time this game में, so that Lunin does not feel alienated. कि अगर हम एलियनेटेड रखेंगे किसी प्लेयर को तो हम at the end of the day अपनी ही टीम का बेड़ा गर्क करवा रहे हैं। अगर हम उसको टाइम दे दे रादर कि, अ, लूनिन भैया आप खेल लो, it will be good for us as Madrid fans, it will be very good for us. अब देखते हैं क्या होता है। I am predicting a win for Real Madrid, but let's see, with Real you don't know what happens. And अगर ये रिव्यू आपको अच्छा, प्रीव्यू अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब पक्का करना। एंड Madrid Pundits को यार अब let's go to another road, road to 15 के वो करते हैं। Hala Madrid, y nada más, hasta la final, vamos Real, su, take care and let's hope we get a good result out of it so that UCL की टेंशन थोड़ी कम हो and then we can focus on the El Clasico, the big game ahead.